DailyCurrent Affairs क्लास जो कि आपकी साढ़े पाँच बजे डेली मॉर्निंग में शुरू होती है और आज डेट आपका 15 सितंबर 2020, जो कि आप सभी लोग क्योंकि टेक्निकल से जुड़े हुए हैं तो आप सभी लोगों के लिए एक स्पेशल डे है, इंजीनियर्स डे, यानी कि अभियंता दिवस के रूप में हम लोग प्रत्येक वर्ष 15 सितंबर को सेलिब्रेट करते हैं। तो आप सभी लोग आज सेलिब्रेट कीजिएगा, समझ रहे हो, अपने अपने एंड से सेलिब्रेट कीजिएगा अपने अपने तरीके से, ठीक है। क्योंकि आप सभी लोग जहां तक मुझे ध्यान है कि हमारे साथ जितने भी स्टूडेंट यहाँ पर जुड़े हुए हैं वो टेक्निकल ब्रांच से ही ज्यादा से ज्यादा हो सकता है नॉन टेक भी तैयारी कर रहे हो, लेकिन कहीं ना कहीं टेक्निकल के स्टूडेंट ज्यादा है, ठीक है। अब चलेगा, आज के लिए हम लोग पहले क्वेश्चनों की ओर बढ़ेंगे और जैसे मैंने आपको बताया कि हम लोग जिस चीज को फॉलो कर रहे हैं वो पैटर्न आपको बताया कि पहले 20 क्वेश्चन हमारे डेली के नए रहेंगे, 20 हो चाहे वो 15 हो चाहे वो 25 हो, जो जो मुझे लगेगा कि क्वेश्चन बन सकता है वो ऑब्जेक्टिव टाइप में आपको क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। उनकी जो डिटेल होगी वो भी आपको बताई जाएगी। हाँ, कभी कभार क्या होता है ऑरली कुछ चीजें अगर गलत हो जाती तो अगले लेक्चर में उसे मैं बिल्कुल सही करने की कोशिश करूंगा। चलेगा, आज के लिए पहला क्वेश्चन दिया गया आपकी स्क्रीन के सामने कि यूएस ओपन, यूएस ओपन में पुरुषों का एकल खिताब किसने जीता? Who won the men single title at the US Open? समझ लो यहां पर क्या दिया गया, सिंगल यानी कि आपका men single title at the US Open ये किसके द्वारा जीता गया, समझ लो यूएस ओपन का तो किसने जीता है हम लोग बात करेंगे। यहां पर राइट आंसर क्या आएगा आपका, बी आएगा बच्चा आपका। क्या दिया गया, डेमोनिक बच्चा आपका थिएम ने जीता। समझ लो डोमिनिक इनका नाम है, यानी कि डोमेन आपका रिपब्लिकन के नहीं है, इनका नाम ही क्या है, समझ लो इनका नाम क्या बच्चा आपका डोमिनिक थिएम आपका नाम है, समझ लो। चलिएगा, तो ये है यूएस ओपन। अब आप लोगों को थोड़ा मैं चीजें समझाना चाहूंगा। आप लोगों ने सुना होगा अक्सर नाम ग्रैंड स्लैम का, किसका नाम सुना होगा आपने, ग्रैंड स्लैम। अब ग्रैंड स्लैम क्या होता है बच्चा, हमारे पूरे एक, एक, एक साल के अंदर समझ लो जनवरी से लेकर दिसंबर के बीच में चार आपके स्पोर्ट्स इवेंट होते हैं जो टेनिस से जुड़े हुए हैं। सबसे पहले हमारा ऑस्ट्रेलियन ओपन से शुरू होता है, फिर हमारा फ्रेंच ओपन होता है, फिर हमारा विंबलडन और लास्ट में होता है आपका यूएस ओपन। अब विंबलडन तो आपको पता है कि आपका द्वितीय विश्व युद्ध के बाद पहली बार क्या किया गया, इसे निरस्त किया गया था। किस कारण से, कोविड नाइनटीन के कारण से, समझ रहे हो, कोविड नाइनटीन के कारण से इसे निरस्त किया गया था, ठीक है। अब चलिएगा कुछ चीजें हम लोग समझ लेते हैं। यहां पूछा गया था किसका कि यानी कि आपका यूएस ओपन किसने जीता। हो सकता आपसे पूछ ले कि यूएस ओपन जो सिंगल जीता आपका, तो ये जीता गया किसके द्वारा, डोमियन बच्चा आपका थिएम के द्वारा जीता। अगर, अगर कोई नया प्लेयर जीतता है तो आपको जरूर पूछा जाता है कि कौन से खेल से संबंधित है और कौन सी कंट्री को रिप्रेजेंट करता है। तो ये रिप्रेजेंट करते हैं कौन सी कंट्री को, यूरोपियन कंट्री ऑस्ट्रिया को, ऑस्ट्रेलिया नहीं ऑस्ट्रिया को रिप्रेजेंट करते हैं। और 13 दिसंबर को इन्होंने मेन सिंगल का टाइटल जीता है, ठीक है, मेन सिंगल का टाइटल जीता। अब देखिएगा 2020 के अंदर कौन कौन से इवेंट हैं जो हमें पढ़ने हैं और जो एग्जाम में पूछे गए, आपके कई बार पूछे जा सकते हैं। चलेगा, जैसे कि आपका इवेंट देखिएगा, समझ लो इवेंट हमें जानना है कि आपका चार इवेंट होते हैं आपके, प्रत्येक वर्ष आपके चार इवेंट होते हैं। और इवेंट में देखिएगा आप लोगों को इस बार बच्चा आपका लास्ट टाइम पे, समझ लो, तो जो यहाँ पे नोवाक जोकोविच, विंबलडन इस बार हुआ नहीं, तो ये सिमोन हेलेप और नोवाक जोकोविच ये 2019 का है, समझ लो ये 2019 का है, ये 2019 का है, ठीक है। अब आप सभी लोग याद रखिएगा, अगर आप लोग बात करेंगे ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020, सबसे पहले तो क्या होता है आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है। साल में बच्चा आपसे पूछा जाएगा कि ये इवेंट कब होता है, तो लगभग लगभग आपका कब होता है, मिड या लेट जनवरी में होता है, यानी कि जनवरी मध्य या अंत में होगा। कहां पर होता है आपका, हमेशा से याद रखना जो सरफेस होगा वो क्या होगा, हार्ड सरफेस पर, हार्ड सतह पर इसमें क्या होता है, ये इवेंट होता है। कौन सा, ऑस्ट्रेलियन ओपन। उसके बाद दूसरे नंबर पर आपका फ्रेंच ओपन, ये क्या है आपका साल में जो इवेंट होता है उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूं आपको। तो ये मई बच्चा आपका कब, बीच लास्ट में या जून फर्स्ट में ये इवेंट होता है। और याद रखना किसमें होता है ये, ये होता है बच्चा आपका क्ले में होता है, समझ रहे हो, फ्रेंच ओपन किसमें होता है, क्ले में। उसके बाद आपका विंबलडन, विंबलडन आपका लगभग लगभग आपका जून लास्ट और जुलाई फर्स्ट तक हो जाता है। इस वर्ष 2020 में ये निरस्त किया गया था, यानी कि इसे ये इवेंट को ऑर्गेनाइज नहीं किया गया था, वजह कोरोना वायरस था। और ये खेला जाता आपका किस पर, ग्रास पर, समझ लो ये होता है बच्चा आपका ग्रास पर होता है। पूछा भी जाता है आपका कौन सा जो इवेंट आपका या ग्रैंड स्लैम में जिसे घास के, समझ लो, तो ये आपका किसमें बच्चा आपका, तो विंबलडन। अब यहां पर ध्यान दीजिएगा यूएस ओपन, तो यूएस ओपन आपके ये होता है आपका हार्ड सरफेस पर, ठीक है। एग्जामिनर हमेशा से पूछता है, यहां से आप लोगों के लिए क्वेश्चन बन जाता है, समझ लो यहां से आप लोगों के लिए क्वेश्चन है। इसी वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में आप लोग बताएंगे मुझे कि ऑस्ट्रेलियन ओपन की शुरुआत कब हुई थी, फ्रेंच ओपन की शुरुआत कब हुई थी, विंबलडन ओपन की शुरुआत कब हुई थी और यूएस ओपन की शुरुआत कब हुई थी, ये आप लोगों को बताने। बाकी आप लोग देख सकते हो कि 2020 में मेन सिंगल और वुमेन सिंगल का, ठीक है, क्रॉस चेक जरूर करिएगा। कई बार आप लोग क्रॉस चेक नहीं करते, आप लोगों को क्रॉस चेक जरूर करना चाहिए क्वेश्चंस के लिए, ठीक है, क्योंकि मेन सिंगल और वुमेन सिंगल यानी कि जो आपका पुरुषों में जो आपका एकल खिताब है वो किसने जीता और महिलाओं में एकल खिताब किसने जीता। हाँ, जहां मिक्स होगा डबल होगा, अगर कोई भारतीय है तब याद करिएगा, क्योंकि तब आपका एग्जाम में पूछ लेता है कि यूएस ओपन डबल किसने जीता या मिक्स किसने जीता, वहां अगर कोई भारतीय प्लेयर है तब पूछ लेगा एग्जामिनर आपसे। यहां तक क्लियर हो गया, क्लियर हो गया। आप लोगों के लिए होमवर्क छूट गया यहां से कि आपको बताना इसमें से सबसे पुराना इवेंट कौन सा है।
समझ रहे हो? अगर एग्जामिनर पूछता है इसे सबसे पुराना इवेंट आपका विंबलडन है कि फ्रेंच है कि ऑस्ट्रेलियन ओपन है कि या यूएस ओपन है, तो सभी की आप लोग क्या करेंगे, ओपन का नाम लिखेंगे और उसका ईयर लिखेंगे, कब ये इवेंट आपका सबसे पहले कब से ऑर्गेनाइज हो रहा है, चाहे वो यूएस हो, चाहे विंबलडन हो, चाहे हमारा फ्रेंच ओपन हो। चलेगा, यहां से आगे बढ़ेंगे हम लोग। अब नाम आया ऑस्ट्रिया का। ऑस्ट्रिया आपसे मैंने बताया कि ये क्या है बच्चा आपकी कंट्री इन यूरोप, यानी कि यूरोपियन कॉन्टिनेंट के अंदर है। ऑस्ट्रिया जो आपकी कंट्री है ये कहां पर है, तो आप लोगों ने प्रथम विश्व युद्ध के दौरान भी नाम सुना होगा ऑस्ट्रिया का, समझ रहे हो? ऑस्ट्रेलिया नहीं बचा आपका, ऑस्ट्रिया, समझ रहे हो ये क्या है, Austria country in Europe. Capital क्या हो गई इसकी, वियना। कैपिटल क्या है बच्चे आपका, वियना। और यहां की करेंसी क्या है, यूरो करेंसी है, यानी कि इसकी जो मुद्रा है वो क्या है आपकी, यूरो है। अब देखिएगा, समझ लो ये रहा आपका ऑस्ट्रिया और ये रहा मैप में आपको वियना दिख जाएगा। इसके पड़ोस में देख सकते हो आप लोग, जैसे बहुत सारी कंट्रियां हैं, चेक रिपब्लिकन हो गई आपका, जर्मनी हो गई, इधर आप लोगों को इटली दिख रहा होगा, इधर आपको समझ लो यहाँ पर हंगरी कंट्री दिख रही है। तो ऑस्ट्रेलिया के बारे में हमें, सॉरी ऑस्ट्रिया हमें याद रखना है, इसकी कैपिटल और करेंसी और कौन से कॉन्टिनेंट में, तो यूरोपियन कॉन्टिनेंट के अंदर ये कंट्री स्थित है। ठीक है, चलिएगा आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। आप सभी को याद है कि प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है, समझ रहे हो? तो प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है आपका, 14 सितंबर को। याद रखना, जो आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लगाए जो रखे गए वो समझाने के लिए रखे गए, समझ रहे हो? क्योंकि आपका फर्स्ट डे अगर आप लोगों को क्वेश्चन बताऊंगा तभी तो अगले दिन में आपकी प्रैक्टिस क्लास में है आप लोगों को क्वेश्चन करा सकता हूं, समझ रहे हो? तो हिंदी दिवस के रूप में हमने पहली बार, क्योंकि 14 सितंबर 1949 में हिंदी को क्या बच्चा आपका राजभाषा के रूप में अपनाया गया था, ठीक है, तो इस कारण 14 सितंबर को मनाया जाता है। चलेगा आगे पढ़ेंगे इसके बारे में। देखिएगा 1949 में संविधान सभा के द्वारा समझ लो कि देश में राजभाषा के रूप में देवनागरी लिपि में, समझ इसकी स्क्रिप्ट क्या होती है हिंदी की, देवनागरी होती है, ठीक है, हिंदी को अपनाया गया था। इसी कारण 14 सितंबर 2020 को प्रत्येक वर्ष हम लोग हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं। और देवनागरी भाषा में या स्क्रिप्ट में जो देवनागरी लिपि में लिखी जाती है आपकी कौन सी, मराठी भाषा भी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है और नेपाली भाषा भी, समझ रहे हो, नेपाली जो भाषा है उसकी लिपि भी कैसी है, देवनागरी लिपि है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया कि हिंदी की, जैसे आपको पता है कि पंजाबी भाषा है, समझ रहे हो, पंजाबी जो बोली जाती है तो वहां पर स्क्रिप्ट की बात करेंगे हम लोग तो गुरुमुखी आती है। पंजाबी की लिपि क्या आती है आपकी, गुरुमुखी आती है। उसी तरह से हिंदी की क्या है, देवनागरी लिपि है। चलिएगा आगे बढ़ेंगे, चलो हम लोग आगे देखते हैं। आगे देखिएगा, आप सभी लोगों को पता है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में पार्ट 17 भाग 17 को अगर जैसे आप लोग कहां पे जाओगे, भाग 17 पे जाओगे तो वहां पर क्या दिखेगा आपको, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़िएगा आप लोग, समझ रहे हो। अगर कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट पढ़ते तो पार्ट एक से लेकर 22 पार्ट दिए गए, उसमें से मैंने आपको एक के बारे में बताया, दो के बारे में बताया। जैसे एक में केंद्र और राज्य के बीच में संबंध बताया गया, समझ रहे हो। उसके बाद पार्ट टू में क्या दिया गया, सिटीजनशिप की व्यवस्था दी गई। पार्ट थ्री में क्या दिया गया, आपके फंडामेंटल राइट्स के बारे में बताया गया, मूल अधिकारों के बारे में। पार्ट फोर में क्या दिया गया, तो आपका directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देशक तत्व दिए गए। उसी तरह से भाग सत्रह में क्या दिया गया, आप लोग जरूर पढ़ेंगे कि भाग सत्रह के अंदर क्या दिया गया। हो सकता है ऑरली मैं आपको गलत बता रहा हूं, समझ रहे हो, लेकिन बिल्कुल सही है, आप लोग क्रॉस चेक जरूर करिएगा। भाग सत्रह में क्या दिया गया, और याद रखना अनुसूची आठ यानी कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के शेड्यूल एट के अंदर टोटल 22 भाषाएं रखी गई, इसमें अंग्रेजी भाषा को नहीं जोड़ा गया, समझ लो, अंग्रेजी भाषा को इसमें शामिल नहीं किया गया। तब भी आपको पता है कि जो आपका नागालैंड राज्य है वहां की क्या है, ऑफिशियल लैंग्वेज है इंग्लिश। चलिएगा, 22 भाषाओं में से हम लोग बात करते हैं, क्योंकि जब भारतीय संविधान लागू होता है, समझो कब लागू होता है, 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान लागू होता है। तो उस दिन इसमें यानी कौन सी आठवीं शेड्यूल में, एट शेड्यूल के अंदर सिर्फ 14 भाषाएं थी, समझ रहे हो। जब 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान लागू हुआ तो इसमें 14 भाषाएं थी। अब याद रखिएगा, उन 14 भाषाओं के बाद अगर आपसे पूछा जाएगा पहली या पंद्रहवीं भाषा कौन सी जोड़ी गई, समझ रहे हो, संविधान संशोधन करके एट शेड्यूल में पंद्रहवीं भाषा जो जोड़ी गई थी वो जोड़ी गई थी आपकी कौन सी, सिंधी भाषा। और इसके लिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में इकसठवां संविधान संशोधन हुआ था। कौन सा हुआ था, इकसठवां, जो समझो इकसठवां जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1967 में हुआ था। कब हुआ था आपका, 1967 के तहत क्या जोड़ा गया था, सिंधी भाषा को जोड़ा गया था, समझ रहे हो। अब देखिएगा 1992, अगर उसके बाद आपसे पूछा जाता है कि एट शेड्यूल में अब तक कितने संशोधन हो गए, तो अब तक आपके तीन हो गए। अब वो तीन आपका जो दूसरा हुआ आपका उन्नीस सौ बयानवे में, और उन्नीस सौ बयानवे में आपको याद रखना शॉर्ट एंड शॉर्ट तरीके से नमक, समझो नमक का मतलब होगा आपका तीन भाषाएं जोड़ी गई। नमक मतलब आपका नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी, तीन भाषाओं को जोड़ा गया, नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी, समझ लो। वो तीन भाषाएं आपकी आ गई। ये देखिएगा यहां पर लिखा हुआ है नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी, ये उन्नीस में जोड़ी गई। अब आपके लिए एक सवाल बन जाता है, अगर उन्नीस सौ बयानबे में जोड़ी गई, जैसे मैंने आपको कहा कि इकसठवां संविधान संशोधन के द्वारा कौन सी सिंधी भाषा को जोड़ा गया था, तो उसी तरह से उन्नीस सौ बयानबे में कौन सा संशोधन हुआ, आपके लिए सवाल रह जाता है। बताने के लिए आसान था, मैं बता दूं, लेकिन कुछ चीजें आप भी जरूर खोजेंगे आप लोग, ठीक है, कि उन्नीस सौ बयानबे में जो तीन भाषाएं जोड़ी गई थी वो कौन से संविधान संशोधन के द्वारा भारतीय संविधान में शामिल की गई थी, ठीक है। उसके बाद देखिएगा 2004 में फिर संविधान संशोधन होता है, समझ लो 2004 में फिर संविधान संशोधन होता है। अब कितनी हो गई, अब तक तो 18 भाषा हो गई, 15वीं सिंधी हो गई, उसके बाद तीन ये जोड़ी 18 हो गई, अब कितनी हो गई, चार और जोड़ी 22 हो गई। तो इसे शॉर्ट तरीका बोलते हैं, मैं मौत्री करके याद रखना, मैं समझ लो। इसमें कौन सी थी बच्चा आपका, मैथिली थी इसमें, समझ लो, बोडो हो गई आपकी, डोगरी हो गई और संथाली हो गई, ठीक है। सॉरी मैं मौत्री नहीं आएगा, समझ, यहां पर क्या आएगा आपका, मैथिली, संथाली, डोगरी और बोडो। डोगरी आपका हिमाचल प्रदेश और कहां पे बोली जाती है, जे के के अंदर, ठीक है। तो 2004 में फिर यहां से एक क्वेश्चन और बन जाएगा कि इसके लिए कौन सा संविधान संशोधन हुआ, यानी कि जो लास्ट में चार भाषाएं जोड़ी गई 2004 में, तो इसके लिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कौन सा अमेंडमेंट हुआ था, कौन सा संविधान संशोधन हुआ था। चलेगा, सभी लोग बच्चे वीडियो को लाइक और शेयर भी करेंगे, जितने लोग भी यहाँ पर लाइव हैं सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे, ठीक है। यहां समझ में आ गया, आगे बढ़ते हैं हम लोग, चलेगा आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन के सामने, कौन सा राज्य, पहले बता चुका हूं मैं आपको, कौन सा राज्य एक विशेष सुरक्षा बल का गठन करेगा जिस जिसके पास क्या होगा, बिना वारंट के तलाशी और गिरफ्तारी करने की अनुमति होगी, यानी कि शक के आधार पर भी, समझ लो यहां पर दिया गया विच स्टेट will be, बच्चा आपका क्या कर रहा है आपका, constituted the special security force that will be allowed आपका, ठीक है ना। यहां पर क्या दिया गया, conduct the search in the arrest without warrant, समझ लो बिना वारंट के क्या होगा, अरेस्ट करने की पावर भी होगी इनके पास। चलेगा, तो इसका राइट आंसर क्या बनेगा हमारा, बिल्कुल सही आंसर आएगा उत्तर प्रदेश। जिन बच्चों ने आंसर दिया उत्तर प्रदेश, मैंने कई बार बताया था कि राज्य के अंदर जैसे बैंक हो गए आपके, सरकारी कार्यालय हो गए आपके, जैसे कि राज्य के अंदर आपके मिल हो गई, ठीक है, जितनी भी आपका इंडस्ट्रियल एरिया है, तो वहां पर उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा कहा गया कि हम लोग एक विशेष सुरक्षा बल का गठन करेंगे, जिसका अनाउंसमेंट भी किया गया। अब देखिएगा इसका नाम क्या होगा, यूपीएसएसएफ, यानी कि Uttar Pradesh special security force, समझ लो, जिसमें यूपी पुलिस के जवान भी होंगे, कुछ नए रिक्रूटमेंट किया जाएगा इसमें, समझ लो। तो यूपी सब यूपी स्पेशल सिक्योरिटी फोर्स, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा केंद्र में क्या होता है, सीआईएसएफ होता है, उसी के तर्ज पर ये बनाया जा रहा है। ठीक, अब देखिएगा उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने 13 सितंबर 2020 को घोषणा कर दी। पहले से विचार बन रहा था कि अदालतों में हवाई अड्डे हो गए, प्रशासनिक जो भवन हो गए, और आपके क्या महानगर हो गया, बैंकों में हो गया, सरकारी कार्यालय होगा, यहां पर सिक्योरिटी के लिए कौन होगा बच्चा आपका, यूपीएसएसएफ होगा, यानी कि उत्तर प्रदेश आपका स्पेशल सिक्योरिटी फोर्स का गठन किया जाएगा। ठीक है, चलिएगा अब हम लोग जानते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में। आप सभी लोग मुझे पहले कमेंट्स करके बताएंगे कि उत्तर प्रदेश ऐसा राज्य है कि जो अंतरराष्ट्रीय सीमा बनाता है एक कंट्री के साथ, वो कंट्री कौन सी है। बहुत सारे बच्चे यहां से उत्तर प्रदेश से जुड़े हुए, ठीक है। तो यहां पर ध्यान यहां पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश की बात करते हैं हम लोग। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या हो गई बच्चा आपका, लखनऊ कैपिटल हो गई। और यहां के जो वर्तमान समय पर गवर्नर हैं तो गवर्नर आनंदीबेन पटेल, और सीएम कौन हो गया आपके, तो योगी आदित्यनाथ। योगी आदित्यनाथ वैसे मूल रूप से उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं, आपके पौड़ी डिस्ट्रिक्ट से। और इनका जो एक्चुअल नाम है, समझो वो क्या नाम है बच्चे, इनका असली नाम अजय सिंह बिष्ट, जहां तक मुझे याद है इनका असली नाम क्या है, अजय सिंह बिष्ट। आप सभी लोगों को बता देता हूं मैं यहां पर, उत्तर प्रदेश अंतरराष्ट्रीय सीमा बनाता है बच्चा किसके साथ, नेपाल के साथ। अब यहां पर अगर नेपाल का नाम आया तो नेपाल से जुड़े हुए भारत के पांच राज्यों के नाम आपको बता देता हूं। सबसे पहले नेपाल से लगे हुए उत्तराखंड हो गया, अपना उत्तर प्रदेश हो गया, अपना बिहार राज्य हो गया, और यहां पर वेस्ट बंगाल हो गया, और कौन सा हो गया, सिक्किम। भारत के पांच राज्य ऐसे हैं जो नेपाल के साथ क्या करते हैं बच्चे आपका, सीमा बनाते हैं। पांच राज्य ऐसे भारत के जो नेपाल के साथ क्या कर रहे हैं, सीमा साझा कर रहे हैं। चलिएगा आगे बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दिया गया, केंद्र ने सार्वजनिक क्षेत्र के जो पब्लिक सेक्टर बैंक है बच्चा आपका, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों को कितनी पूंजी डालने के लिए संसद से मंजूरी मांगी है। अभी क्या किया गया आपका सेंटर बच्चे आपका क्या पार्लियामेंट के पास अप्रूवल की बात की गई, यहाँ पे मांगी गई है कि कितने आपके जितने भी पब्लिक सेक्टर बैंक है तो उन्हें ये अमाउंट मांगी गई, समझ रहे हो उनके लिए। तो याद रखिएगा कितना होगा आपका, बीस हजार करोड़ रुपए, बीस हजार करोड़ रुपए मांगे गए केंद्र के द्वारा, समझ लो यहाँ पर संसद में अनुमति मांगी गई पब्लिक सेक्टर बैंक जो अभी बच्चे आपका किसमें, समझ लो घाटे में चल रहे जो बैंक उनके बच्चे यहाँ पर उत्थान के लिए बीस हजार रुपए की क्या की गई आपका जो बजट आपका जारी किया गया था, उस बजट के तहत अप्रूवल मांगा गया कितना, बीस हजार करोड़ रुपए का। चलेगा तो 14 सितंबर 2020 को केंद्र सरकार ने इस चालू वित्तीय वर्ष यानी कि 2020-21 के लिए सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के लिए बच्चा समझो आवश्यकताओं के लिए पूरा करने के लिए बीस हजार करोड़ रुपए की मदद यहां पर मंजूरी मांगी है। ठीक है, चलेगा आगे बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन दिया गया कि नई भारत प्रशांत, यहां पर क्या दिया गया, इंडो पैसिफिक जो स्ट्रेटजी है, समझ लो नई भारत प्रशांत रणनीति बनाने के लिए किस राष्ट्र ने चीन के साथ अभी क्या करा, जो पुराने संबंध थे उसे तोड़ने की बात की गई। क्योंकि वहां पर क्या बच्चा आपका, आप लोगों को पता होगा इंडिया क्या बच्चा आपका संविधान के अकॉर्डिंग चलता है, ठीक है, एक डेमोक्रेटिक है, लेकिन वहां पर क्या चलता है आपका चीन के अंदर आप लोगों को पता है कि एक डेप्थ कंट्री के तौर पर है, समझ लो चीन के अंदर क्या चलता है आपका एक समाजवादी का की बात करेंगे हम लोग, ठीक है, चलेगा। तो यहां पर हम लोग राइट आंसर आएगा इसका जर्मनी, समझ लो इसका सही आंसर क्या आएगा आपका, जर्मनी आएगा। ठीक, वहां पर देखा होगा आप लोगों ने कि जो चीन के अंदर वहां की जो मीडिया है, जो सरकार चाहेगी वही दिखाती है, वहां की मीडिया समझ लो वहां के लोगों को बाहर की दुनिया के बारे में ज्यादा कुछ भी पता नहीं होता है। ठीक है, वहां पर अपना सर्च इंजन है गूगल, वहां पर काम नहीं करता है, सभी को पता है यूसी ब्राउजर वही का है, समझ कहाँ का, चाइना का। चलेगा तो हम लोग देखते हैं आपका चीन के एक प्रमुख बच्चा राजनयिक जो साझेदार है जर्मनी ने कानून के शासन को बढ़ावा देने के लिए भारत प्रशांत क्षेत्र में लोकतांत्रिक देशों के साथ मजबूत साझेदारी बनाने पर अपना ध्यान केंद्रित किया है। समझो जहां पर क्या दिया गया तो याद रखेगा। आगे चलेंगे हम लोग, अगर जर्मनी का नाम आया तो जर्मनी से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट चीज आप लोगों को मैं बताना चाहूंगा। सबसे पहले तो जर्मनी को जो कैपिटल है वो क्या है, बर्लिन यहां की कैपिटल हो गई। और जर्मनी आपका क्या है, एक यूरोपियन कंट्री है जिसकी करेंसी क्या आपकी यूरो इसकी करेंसी हो गई जर्मनी की। ठीक है, और मैंने आपको बताया था ना कि ब्लैक फॉरेस्ट जो विश्व में काफी चर्चा में रहता आपका ब्लैक फॉरेस्ट, वो कौन सी कंट्री में, जर्मनी के अंदर। आप लोगों के लिए सवाल बन गया यहां पर, आप देख रहे होंगे जर्मनी के साथ जो आपका बाउंड्री बनाता है, याद रखिएगा ये रहा जर्मनी और ये रहा आपका पोलैंड। तो आप लोगों के लिए क्वेश्चन वन, अगर अभी नहीं पता है तो जब स्ट्रीमिंग समाप्त हो जाती है वहां पर अपने नाम के साथ बच्चा आंसर जरूर दीजिएगा। क्या दिया गया, जर्मनी और पोलैंड के बीच में इंटरनेशनल बाउंड्री को किस नाम से जानते हैं हम लोग, जो अंतरराष्ट्रीय सीमा है कौन से नाम से जानते हैं। अब देखिएगा यहां दिखेगा आप लोगों को, समझ लो जर्मनी और किसकी बात करेंगे हम लोग, फ्रांस के बारे में। जर्मनी और फ्रांस के बारे में अगर मैं बात करूं तो यहां भी एक इंटरनेशनल बाउंड्री है, तो इसे किस नाम से जानते हैं, जरूर आप लोग कमेंट्स करके भेजेंगे, ठीक है। कल मैंने आपको बताया था कि जो कील नहर है, यानी कि कील नहर की बात करी थी हमने, तो वो यहां पर देखिएगा इस लोकेशन पे वो किसको जोड़ रही है आपकी, नॉर्थ सी, उत्तरी सागर को किससे जोड़ रही है आपकी, ये देखिएगा बाल्टिक सागर से जोड़ रही है, और अलग किसको कर रही है, जर्मनी और डेनमार्क को। लिखिएगा कील नहर जो आपका उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से जोड़ती है और डेनमार्क और जर्मनी को अलग करती है। समझ लो किसे अलग करती है, डेनमार्क और जर्मनी को अलग करती है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दिया गया, कौन सा राष्ट्र इजराइल के साथ शांति समझौता करने वाला चौथा अरब देश बन गया? अच्छा क्वेश्चन है आपका, which nation become the आपका fourth Arab nation make peace deal with the Israel. क्योंकि देखिएगा इजराइल ने जो शांति समझौते की बात करी थी पहली बार उन्नीस सौ चौरानवे में की गई थी, समझ लो उन्नीस सौ चौरानवे में, यानी कि जो वहां पर गल्फ गल्फ कंट्रियां या मिड ईस्ट, यानी कि हम लोग बात करेंगे यहाँ पर मध्य एशियाई जो कंट्री है, ठीक है, तो वहां पर बात की गई थी आपकी किसकी, शांति की बात की गई थी, समझ लो। तो याद रखिएगा इजराइल के साथ अभी तो यहां पर बहरीन आएगा, समझ लो। और ये समझौता कराया गया किसके द्वारा, यहां पर यूएस की मध्यस्थता से चौथा देश बन गया जिसने इजराइल के साथ शांति समझौते पर सिग्नेचर किए। अब क्या होगा, यहां पर ट्रेड बढ़ेगा, जितनी भी गल्फ कंट्री है इनके बीच में क्या होगा, खाड़ी देश जो आपके, ठीक है, इनके बीच में क्या होगा आपका जो ट्रेड है, अभी तक वहां पर ट्रेड जो व्यापार था बिल्कुल बंद था आपका पिछले 25 वर्षों से। चलेगा नेक्स्ट बनाएंगे तो देखिएगा एक और ऐतिहासिक सफलता के साथ 11 दिसंबर 2020 को अमेरिका, इजराइल और बहरीन के नेताओं के बीच में कहां पर, व्हाइट हाउस के अंदर क्या हुई आपकी एक बैठक हुई और जिसके तहत ये समझौता हुआ, ये ऐतिहासिक क्या हुआ बच्चा आपका समझौता हुआ है। और ये कौन है, इजराइल के साथ शांति समझौता करने वाला ये चौथी कंट्री बन गई, कौन, बहरीन। तो बाकी तीन कौन कौन सी है, यहां फिर क्वेश्चन बन जाता आप लोगों के लिए, उन तीन समझ लो आप, चलो चारों का नाम लिख लीजिएगा, बहरीन को भी जोड़ दीजिएगा। क्वेश्चन आपके लिए उन सभी चार कंट्रियों का नाम बताना है जिन्होंने इजराइल के साथ शांति समझौते पर क्या करे, हस्ताक्षर करे, ठीक है। चले अब इजराइल का नाम आया तो इजराइल और भारत के बीच में सभी को पता है कि काफी बड़ा समझौता है, समझ रहे हो। इजराइल और भारत के बीच में आपको पता है कि यहां पर तो इजराइल से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट चीज हमें याद रखना। इजराइल बच्चा country in the mid Asia, यानी कि मध्य एशिया, ये क्या है बच्चा आपका मध्य एशियन कंट्री है, ठीक। अगर आपसे पूछा जाता है, एग्जामिनर पूछता है मध्य एशियन कंट्री है जो मेडिटेरियन सी से लगी हुई है। आप लोगों को याद होगा इजराइल और फिलीपींस की बात कर रहा हूं मैं, समझ लो फिलीपींस, फिलीपींस आपका जो मनीला वाला नहीं, मैं यहां पर फिलिस्तीन्स की बात कर रहा हूं, जिसे जो किसके बीच में, इजराइल और फिलिस्तीन के बीच में काफी विवाद है, ठीक है। अब जेरूसलम की बात करेंगे तो इसी जेरूसलम पर विवाद है किसके बीच में, फिलिस्तीन और किसके बीच में, इजराइल के बीच में, ठीक है ना। तो याद रखिएगा इजराइल के लिए या जेरूसलम के लिए एक निक नेम आता है हॉली सिटी, यानी कि पवित्र भूमि का स्थान किसे बोलते हैं, जेरूसलम को कहा जाता है, जो कैपिटल है किसकी, इजराइल की कैपिटल है। विश्व का कोई भी कंट्री इसे क्या मानती है बच्चा आपका, कैपिटल नहीं मानती, क्योंकि फिलिस्तीन का हिस्सा मानती है। लेकिन यूएसए मानता है आपका, जबकि आप लोगों को पता होगा कुछ समय पहले यूनेस्को, सभी को पता है यूनेस्को के बारे में आपको पता होगा ना कि यूनेस्को यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंट जो साइंस आप यूनेस्को, अच्छा कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन भी आएगा यहाँ पे, कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन, इससे इजराइल और यूएसए बाहर हो गए थे। यूनेस्को से 2019 में ये दो कंट्री आपकी बाहर हो गई थी। कौन कौन, एक तो आपका इजराइल और दूसरा कौन, अमेरिका। वजह क्या थी उसकी, यही जेरूसलम थी, यानी कि जेरूसलम को क्या होता है आपका इजराइल और क्या बच्चा यूएसए इसकी राजधानी मानते हैं किसकी, इजराइल की। लेकिन यूनेस्को इसके अगेंस्ट है। यूनेस्को क्या बच्चा इसके अगेंस्ट है, यूनेस्को कहीं ना कहीं आज भी से फिलिस्तीन का ही हिस्सा मानता है, यानी कि इस पे विवाद है। जैसे जम्मू कश्मीर पे आपको याद होगा इंडिया के जैसे पीओके वाला क्षेत्र हो गया, इस पर क्या है भारत और पाकिस्तान के बीच में विवाद है, तो वही कहानी है, समझ लो यही कहानी है आपका किसके बीच में, इजराइल और बच्चा फिलिस्तीन के बीच में, ठीक है। यहां के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हो गए, और याद रखना करेंसी क्या हो गई, इजरायली सेकेल, याद रखिएगा बहुत बार पूछा जाता है। तो इजराइल की जो करेंसी है वो क्या हो गई बच्चा आपका, तो इजराइल सेकल। और पार्लियामेंट, पार्लियामेंट का नाम क्या होगा, यहां की पार्लियामेंट होगी आपकी क्या, नेसेट, यहां की पार्लियामेंट हो गई। कहां की, इजराइल की पार्लियामेंट का नाम क्या है, नेसेट हो गया। अब आपको याद होगा इजराइल और भारत के बीच में काफी इंपॉर्टेंट आप लोगों को संबंध है, ठीक है, भारत और इजराइल के बीच में। आपसे पूछा जाता है मोसाद, मोसाद बच्चा आपका कहां की गुप्तचर संस्था है, यानी कि जो इंटेलिजेंस ब्यूरो है भारत के अंदर रॉ हो गई, आईबी हो गई या सीबीआई हो गई, उसी तरह से मोसाद कहां की वजह इजराइल की गुप्तचर संगठन है। चलेगा आगे चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। जापान के नए प्रधानमंत्री कौन बनने को तैयार है, या जापान के नए प्रधानमंत्री बन जाएंगे, ठीक है। तो जापान की बात की जा रही है यहां पर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ये स्लाइड नंबर ट्वेंटी है, समझ लो। जापान के नए प्रधानमंत्री के रूप में जो चुने गए तो वो कौन चुने गए आपके, तो याद रखना यहां पर सही आंसर आएगा आपका ए, योशिदे बच्चा सुगा, ठीक है ना, योशिदे सुगा अब जापान के नए शिंजो एबे के स्थान पर अब क्या होंगे, ये जापान के नए प्रधानमंत्री होंगे। आगे चलते हैं हम लोग, आपसे पूछ लिया जाए कि जापान के यानी योशिदे सुगा जो कौन सी पार्टी से बिलोंग करते हैं, तो ये कौन सी पार्टी से बिलोंग करते हैं, तो याद रखना बच्चा आपका ये पार्ट कौन से, लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी यानी कि एलडीपी, एलडीपी पार्टी से बिलोंग करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। कौन सी पार्टी को, एलडीपी पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं, समझ लो। अब यहां पर जापान का नाम आया तो जापान से जुड़े हुए कुछ क्वेश्चंस हम लोगों को जानने होंगे। पहला, जापान की कैपिटल क्या आपकी, टोक्यो यहां की कैपिटल हो गई। जापान की कैपिटल क्या हो गई आपकी, टोक्यो यहां की कैपिटल हो गई। और जापानी जो आपकी करेंसी की अगर हम लोग बात करेंगे तो येन जापान की मुद्रा है। पार्लियामेंट की बात करेंगे हम लोग तो नेशनल डाइट यहाँ की क्या हो गई, पार्लियामेंट। अगर डाइट करने है आपको कहां पे, जापान जाना है। जापान का मतलब भारत में संसद कहते हैं, तो सॉरी आपका जापान में इसी को क्या कहेंगे, डाइट कहेंगे, ठीक है। यहाँ की पार्लियामेंट को डाइट कहते हैं। इजराइल की याद हो गई नेसेट, जापान की याद हो गई डाइट। तो आपको नेपाल का बताया था, नेपाल में क्या कहते हैं, राष्ट्रीय पंचायत। बांग्लादेश में जातीय पंचायत। आपका चाइना में क्या कहते हैं, एनपीसी। ये बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, सभी को याद रखना है, ठीक है। अब देखिएगा, क्योंकि जापान देखिएगा बच्चों, जापान क्या आपका, जापान जो काफी सारे आइलैंड से बना हुआ है, तो जापान की जो कैपिटल है आपकी टोक्यो। कई बार एग्जामिनर पूछ लेता है कि जो टोक्यो है ये कौन से द्वीप में आता है, तो यहां पर द्वीप का नाम मैं आपको बता देता हूं, होन्शु द्वीप में जो टोक्यो है बच्चा आपका। और यहां पर 2021 में क्या होने हैं, ये आएगा आपका होन्शु द्वीप पर, होन्शु आइलैंड पर। कई बार एग्जामिनर पूछ लेता है कि जापान की जो कैपिटल है ये कौन से द्वीप में आएगी, कौन से आइलैंड पर स्थित है, तो ये होन्शु द्वीप पर स्थित है, ठीक है ना। और दो अलग, उसके बाद होन्शु हो गया, क्यूशु हो गया आपका, समझ लो क्यूशु आइलैंड भी आपका, शिकागो आइलैंड हो गया आपका, ये सारे आइलैंड यहां पर आपके जापान के अंदर है। अब यहां पर ध्यान दीजिएगा, जो आपसे एग्जामिनर पूछेगा स्टेट ऑफ कोरिया, यानी कि कोरिया जो जल संधि है वो किसे अलग कर रही है, तो ये साउथ कोरिया को अलग कर रही है, किससे, जापान से अलग कर रही है। और जोड़ किसको रही है, जो कोरिया स्टेट आपकी कोरिया जल संधि, ये क्या करती है आपकी दो लैंडमास को अलग करेगी, तो साउथ कोरिया को जापान से अलग कर रही है, ये एरिया देखिएगा। और जोड़ किसको रही है, सी ऑफ जापान को ये जोड़ रही है आपका ईस्ट चाइना सी से। आपसे एग्जामिनर ने पूछ लिया समझ लो, आपसे एग्जामिनर ने पूछ लिया कि जो कोरिया जल संधि है ये किसे जोड़ती है, तो ये जापान सागर को पूर्वी चाइना सागर से जोड़ती है और अलग करती है साउथ कोरिया से जापान को अलग करती है। उसके बाद आपको जापान से क्या याद रखना है, 2021 में ओलंपिक खेलों का आयोजन कहां पे होगा आपका? जापान के अंदर होगा, और जापान में भी कहां पर? टोक्यो में होगा। इस वजह से जापान से जुड़े हुए क्वेश्चंस हमें याद रखना है, एग्जाम में पूछा जाएगा। इसलिए तो कहता हूं कि जीएस आपकी इसी तरह से सॉल्व हो जाएगी, जीएस इसी तरह से हमारी याद हो जाएगी। आज नहीं होगा, कल हम लोग दोबारा रिवीजन करेंगे, हम लोग ऑब्जेक्टिव लगाएंगे, कहीं ना कहीं चीजें आपको स्मार्ट तरीके से चीजें याद हो जाएगी। चलिएगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या बन रहा हमारा, यहां पर क्या दिया गया, टेको बच्चा कोसिनी, यहां पर क्या दिया गया, कोनिसी। टेको बच्चा यहां पर क्या दिया गया, टोक्यो कोनिसी को अभी ये take over as the country director of India in which among the following international financial institution, यानी कि जो अंतरराष्ट्रीय संस्था है, वित्तीय संस्था है, उसके डायरेक्टर के रूप में भारत में चुने गए। तो कौन चुने गए, उनका नाम क्या आपका, टेको बच्चा कोनिसी, ठीक है ना, इनका नाम क्या बच्चा आपका, टेको कोनिसी। तो वो कौन सी संस्था है जिसके लिए इन्हें भारत में निदेशक के रूप में चुना गया? ऑप्शन दिए गए आपके पास चार ऑप्शन है, तो मैं यहां पर बात करूंगा आपका एडीबी, एशियाई विकास बैंक के डायरेक्टर के रूप में भारत में किसे चुना गया, टेको कोनिसी को चुना गया। समझो, टेको कोनिसी को चुना गया, यह बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अब एडीबी की बात करेंगे, एशियाई विकास बैंक, समझ लो एशियाई विकास बैंक 1966 में स्टैब्लिश होता है जहां तक मुझे याद है, और अड़सठ देश इसके क्या है, सदस्य राष्ट्र है। एडीबी के अड़सठ देश के आपके सदस्य राष्ट्र है, और इसका जो हेडक्वार्टर हमारा कहां पर है, मनीला के अंदर। कहां पे हो गया बच्चा आपका, मनीला। मनीला यानी कि आपका फिलीपींस के अंदर। वही मनीला जो प्रत्येक वर्ष, सॉरी समझ आप लोगों को याद होगा, वही फिलीपींस जो प्रत्येक वर्ष एशिया का नोबेल पुरस्कार देता है। एशिया का नोबेल किसे कहते हैं, एशिया का नोबेल कहा जाता है आपका रेमन मैग्सेसे पुरस्कार को कहा जाता है। समझ लो, चलिएगा नेक्स्ट चलेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या रहा हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया जो कल हम लोग थोड़ा सा इस पर एरर आ चुका था इस क्वेश्चन पर, और आप लोग देखो क्वेश्चन 2019 पूछा था, 2020 वहां पर, ठीक है, जो टाइप करते हुए वो 2020 हो गया था। तो याद रखिएगा विश्व आर्थिक स्वतंत्र, ठीक है, जो मैंने बताया था ना, अगर पहले दिन एरर आता है तो दूसरे दिन कहीं ना कहीं उसे सुधार किया जाएगा। और ये एरर मुझे भी कैसे दिखेगा, आप लोगों के कमेंट से ही। आप लोग क्रॉस चेक करिएगा, बिल्कुल मैं चेक करूंगा, बहुत सारे बच्चों के वहां पर मैं कमेंट्स देख चुका था। तो विश्व जो आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2019।
में जारी की गई थी, वहां भारत की रैंक क्या थी? 79 थी। लेकिन 2020 में कितनी है ये? 105 है। तो जिन जिन बच्चों ने कमेंट्स करे थे बिल्कुल आपका सही आंसर है। और पिछली वीडियो में कहीं ना कहीं मैंने इसका आंसर बताए थे 12 तारीख को, 12 सितंबर को मैंने आपको यही क्वेश्चन पढ़ाया था और उस दिन बताया था, ठीक है, कि 105वीं रैंक है। तो मैंने कहा ना कहीं ना कहीं कभी कभार ऑरली हमसे भी गलती हो जाती है, तो आप लोग जरूर कमेंट्स करके बता सकते हो, ठीक है। चलेगा, तो ये 2019 था और कल वाले क्वेश्चन में 2020 आपका टाइप हो गया था, ठीक है। चलेगा, यहां से आगे बढ़ेंगे हम लोग। अब देखिएगा, कहीं ना कहीं मैंने आपको बताया था ना, the economic freedom of the world 2020 की जो एनुअल रिपोर्ट के अनुसार भारत की रैंक क्या हो गई? 79 से 105 हो गई। कितनी हो गई समझ लो? हाँ सुजीत शर्मा जी बच्चे देखो 2019 और 2020 का खेल था जो कल आपका 2020 हो के जगह हो गया था और आंसर मैंने आपको 79 बताया अकॉर्डिंग टू ऑप्शन के। समझो ऑप्शन मैंने क्वेश्चन पे ज्यादा ध्यान नहीं दिया, लेकिन वो 2020 में 105वीं रैंक है, समझ लो। और अभी 2019 में देखिएगा क्वेश्चन में कल कल भी आपका 2019 लिखा हुआ था, आज 2000 सॉरी 2020 लिखा हुआ था, आज उसे सही करके 2019 कर दिया, यानी कि 2019 में जो रैंक थी 79 और 20 में 105वीं रैंक है, ठीक है। चलिए अब बढ़ेंगे हम लोग आगे की ओर। आगे आ गया आपका वन लाइनर टेस्ट, जो जनवरी मंथ में हमने क्वेश्चन पढ़े, अब आप लोग आंसर देते रहेंगे। जनवरी मंथ में हमने पढ़े थे, ठीक है। चलेगा, आगे बढ़ेंगे हम लोग पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन आपको देखिए, ठीक है। पहला क्वेश्चन जनवरी मंथ में हमने पढ़ा था, देखिएगा जल्दी आंसर दीजिएगा। भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? आईओसी जो आपका स्टैब्लिश हुआ था 1924 में, IOC Indian Olympic Committee, Indian Olympic Committee का समझो समझ इलेक्ट जो आपके ध्यान दीजिएगा, सभी लोग ध्यान दीजिएगा, आपको आईओसी की बात की गई, सभी लोग अपना फोकस करिएगा सिर्फ और सिर्फ आपको जो क्वेश्चन दिया गया, ठीक है। आईओसी की बात करेंगे हम लोग। 1924 में स्थापना हुई थी किसकी? आईओसी की। अब यहां पर याद रखिएगा ये आईओए कब बना? 1927 में। यहां पर ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा, या ब्रिटिश सरकार थी उस समय पर, तो ब्रिटिश सरकार के द्वारा इसे क्या कर दिया गया? आईओए नाम दिया गया, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन नाम दिया गया। तो इसके अध्यक्ष कौन है वर्तमान समय पर? नरेंद्र ध्रुव बत्रा। क्यों कह रहा हूं? क्योंकि 2021 में ओलंपिक खेलों का आयोजन होगा, तो आपसे यहां से क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, यहां से क्वेश्चन आपका बिल्कुल बनेगा। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे। आप सभी लोगों को याद होना चाहिए कि राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन 2022 में कहां पर होगा?
समझ लो तो 2022 में राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कहां पर होगा? तो ये आयोजन होगा आपका कहां पर? बिल्कुल सही आंसर, जिन बच्चों ने बर्मिंघम यहां पर आंसर दिया उनका राइट आंसर आएगा। अब देखिएगा, इसी को आप लोग किस नाम से जानते हैं? सीडब्ल्यूजी के नाम से, कॉमनवेल्थ गेम के नाम से जानते हैं। यहां पर समझ लो, राष्ट्रमंडल में अभी टोटल कितने देश भाग लेते हैं? चौवन देश भाग लेते हैं। सबसे नवीनतम जो जुड़ा आपका, तो वो कौन सा जुड़ा आपका? मालद्वीप। इसमें सबसे पहले मालद्वीप इसका मेंबर था, लेकिन दो साल पहले क्या हुआ, मालद्वीप आपका कॉमनवेल्थ से हट गया। क्यों? क्योंकि इसमें वही कंट्रियां भाग लेती है जहां पर कभी अंग्रेजों ने शासन किया होगा, समझ रहे हो। तो याद रखिएगा, इसी कारण मालद्वीप हट गया था, लेकिन दोबारा से मालद्वीप ने कॉमनवेल्थ को ज्वाइन कर दिया। अब यहां से आगे देखिएगा, कॉमनवेल्थ की जो स्थापना हुई थी 1926 में हुई थी। राष्ट्रमंडल की स्थापना 1926 में हुई थी और पहली बार ये इवेंट जो रखे गए 1930 में, कौन से? सीडब्ल्यूजी यानी कि कॉमनवेल्थ गेमों का आयोजन पहली बार 1930 में हुआ। अब कहां पर हुआ? तो ये जगह थी हमारी हैमिल्टन, समझ रहे हो, हैमिल्टन जो कहां पर बचा आपका? कनाडा के अंदर, ठीक है। लेटेस्ट में कहां पर हुए थे? 2018 में हुए थे आपके गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में, समझ रहे हो। अगर आपसे पूछा जाए कि अभी, क्योंकि प्रत्येक चार साल में होते हैं, तो 2018 में आयोजन हुआ, 22 में हुआ होना है, तो इससे पहले चार साल पहले कहां पे होगा? तो यह अठारह में हुआ होगा गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया के अंदर। इतनी चीजें तो आपको याद रखनी होगी और बार बार मैं आपको रिवीजन करके ये सारी चीजें बता रहा हूं, ठीक है, कि 1930 में इसका पहला इवेंट हुआ हैमिल्टन कनाडा के अंदर, लेटेस्ट में आपका 2018 में हुआ था गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया के अंदर, और 2022 में कहां पर होगा? यह होगा आपका 2022 में बर्मिंघम आपका, यानी कि यूके के अंदर। चलिएगा, आप सभी को पता है कि खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 की मेजबानी कौन से शहर ने करी? जनवरी मंथ में हमने एक क्वेश्चन पढ़ा, तो 2022 में, सॉरी 2020 में इसे एक होस्ट किया था गुवाहाटी ने, यानी कि असम राज्य ने। अब यहां पर देखिएगा, पहली बार 2018 में हुए थे कहां पर आपका? दिल्ली के अंदर, समझ लो। दूसरी बार 2019 में हुआ हमारा पुणे महाराष्ट्र के अंदर। 2020 में हुआ हमारा कहां पर? गुवाहाटी असम के अंदर। 2021 में होगा हमारा कहां पर? पंचकुला हरियाणा के अंदर। अब इससे ज्यादा क्या चाहिए? इतनी चीजें तो हमें याद रखना है कि खेलो इंडिया यूथ गेम 18, 19, 20 और चौथी बार होंगे आपके कब? 2021 में पंचकुला हरियाणा के अंदर। कहां पर होगा आपका? पंचकुला हरियाणा के अंदर। समझ में आ गया?
और जो बच्चे यहां पर मैं अगर कहना चाहूंगा कि जो भी बच्चे इस वीडियो को ऑफलाइन देखते हो, आप सभी लोगों को लाइव क्लास में रहना चाहिए। हमें भी मोटिवेशन मिलेगा, मुझे एक मोटिवेशन मिलेगा और आप लोगों को भी कहीं ना कहीं हर दिन नई चीज सीखने को मिलेगी, ठीक है। मॉर्निंग में जल्दी उठिएगा। आप कहोगे कि सर हम लेट नाइट सोते हैं, तो हम मैं भी लेट नाइट सोता हूं बच्चा। एसएससी की प्रैक्टिस क्लास के बाद काम करना, उसके बाद आपकी क्लास तैयार करना, तो मॉर्निंग में सीधा आके क्लास लेना है, समझ रहे हो। तो कहीं ना कहीं इस बहाने को मत लगाइए या ऐसा बहाना मत ढूंढिएगा कि सर हम लेट नाइट सोते हैं इसलिए सुबह क्लास नहीं ले पाएंगे। अरे आप नहीं लोगे तो कौन लेगा क्लास? आप सभी को ज्यादा से ज्यादा लाइव रहना है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे, राष्ट्रीय अग्निशमन सेवा महाविद्यालय, जो जैसे आपको पता है कि रेलवे यूनिवर्सिटी वडोदरा के अंदर बनाई गई, समझ रहे हो। तो उसी तरह से नेशनल फायर सर्विस कॉलेज जो भारतीय गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा इनोग्रेट किया गया था दो हजार उन, सॉरी बीस जनवरी में, समझ रहे हो, जनवरी 2020 की कहानी यानी इसी साल। तो ये कौन सी जगह पर, हाँ कल प्रैक्टिस सेट नहीं हुआ, हाँ कल नहीं हुआ था बच्चा, कल नहीं हुआ था, चलेगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या बनेगा हमारा? इसका बिल्कुल सही आंसर आएगा आपका नागपुर, बिल्कुल सही आंसर है। जिन बच्चों ने नागपुर आंसर दिया उनका राइट आंसर आएगा। अगर आप लोगों को याद हो तो मैं आपको बताना चाहूंगा, नीरी के बारे में सभी ने सुना होगा। पहले तो आप लोग नीरी की फुल फॉर्म बताएंगे मुझे, नीरी की फुल फॉर्म बताएंगे, NEERI N double E R I, समझ लो। नीरी के बारे में जितने भी क्वेश्चन मैंने पूछे कमेंट्स बॉक्स में आंसर जरूर देंगे, समझ लो आप लोग। नीरी के बारे में अगर आपको जल्दी याद आ जाएगा तो मुझे कमेंट्स करके जरूर बताएंगे आप लोग कि ये नीरी का मतलब क्या होता है। एक वर्ष के लिए रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष, अब तो अध्यक्ष क्या है, इन्हें सीईओ के रूप में चुना गया। सीईओ यानी कि आपके क्या होंगे, यहां पर वीके यादव का नाम आएगा आपका, वीके यादव। हाँ बिल्कुल होगा, पेपर होगा, प्रैक्टिस पेपर बिल्कुल होगा आपका, प्रैक्टिस पे क्लासेस रेगुलर चलेगी, ठीक है, चलेगा। तो वीके यादव जो रेलवे बोर्ड के पहले चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के रूप में चुने गए, कौन है? वीके यादव, विनोद कुमार यादव, समझ लो। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर। किस शहर में जो आपका 2020 में 107 यानी कि इंडियन साइंस कांग्रेस की मेजबानी की, वो कौन सा शहर था? तो ये शहर था हमारा कौन सा? बेंगलुरु, समझ लो। ये शहर कौन सा था हमारा? तो बेंगलुरु वो शहर था जिसने क्या करा आपका 107वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन हुआ, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे, वर्तमान समय पर भारतीय सेना प्रमुख कौन है? देखिएगा कितनी बार मैं आपको बता चुका हूं, ये क्वेश्चन आपके अगर एग्जाम में पूछे जाएंगे तो आपको डायरेक्ट आंसर याद होना चाहिए। मनोज मुकुंद नरवणे वर्तमान समय पर भारतीय सेना के, जनवरी से रिवीजन कर रहा हूं वन लाइनर के तौर पर, आज, आज तक हमने ऑब्जेक्टिव में करा, अब जनवरी से आपका क्या रहा है ऑब्जेक्ट वन लाइनर के तौर पर, ठीक है। नेक्स्ट दिया गया कि दो 2020 में जनवरी मंथ में ही आपका क्या दिया गया था? ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। कौन से नंबर का? पचपनवा। किसे दिया गया यह पूछा गया आपको, तो समझ लो। तो मैंने आपको बताया था कि 1965 में इसकी शुरुआत होती है, जो साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा सम्मान है कहां? भारत के अंदर, और एक वर्ष में एक ही व्यक्ति को दिया जाता है, ठीक है ना। पहली बार आपका दिया गया था, इनका नाम क्या था? शंकर कुरूप, जो मलयालम भाषा से संबंधित थे। और अभी 2020 में जो दिया गया वो भी क्या थे? मलयालम भाषा से संबंधित थे, ठीक है। तो इनका नाम क्या होगा? राइट आंसर आएगा आपका क्या? अथिकम अच्युतन। अथिकम अच्युतन जो मलयालम भाषा से, जिन बच्चों ने अरविंद घोष का नाम लिया 2019 की कहानी थी, समझ लो वो पिछले वर्ष का दिया गया था, यहां पचपनवा पूछा गया आपसे। चलिएगा नेक्स्ट बढ़ेंगे, नसीम अल बहर। समझ लो आपका नसीम अल बहर भारत और किस देश के बीच में जॉइंट नेवल एक्सरसाइज है? आपसे क्या पूछा गया? एक्सरसाइज नसीम अल बहर, समझ लो ये नेवल एक्सरसाइज है बिटवीन इंडिया, इंडिया और किस देश के बीच में? तो भारत और किस देश के बीच में? तो भारत और किस देश के बीच में? ओमान के बीच में, समझ लो भारत और ओमान के बीच में। चलिएगा नेक्स्ट बढ़ेंगे। आपको दिया गया कि भारतीय चिकित्सा परिषद के महानिदेशक कौन है? जितने भी मेडिकल क्षेत्र से जुड़े हुए इंस्टीट्यूशन है, जो भी प्रयोगशाला है भारत के अंदर, राष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय, ठीक है, वो सभी आपको याद होनी चाहिए। तो इसका राइट आंसर क्या बनेगा हमारा? बलराम भार्गव, डॉक्टर बलराम भार्गव वर्तमान समय पर क्या है? आईसीएमआर के निदेशक है, महानिदेशक यानी कि डायरेक्टर है, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट बढ़ेंगे। किस भारतीय भारोत्तोलक को बच्चा डोपिंग दोषी के होने के कारण चार साल के लिए प्रतिबंध किया गया था जनवरी 2020 में? तो ये क्वेश्चन थोड़ा आपको वन लाइनर में याद नहीं आएगा क्योंकि बहुत सारे ऐसे प्लेयर है जिन्हें किया गया था। तो सुरजी यहाँ पर क्या था आपका सरबजीत कौर भी है, समझ रहे हो, सरबजीत कौर है, दैया करके है, तो इन्हें भी किया गया था, तो याद रखिएगा। चलो आगे बढ़ेंगे हम लोग। भारत किस वर्ष जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का मेजबानी करेगा? जी ट्वेंटी बीस देशों का समूह हो गया, उन्नीस इंडिविजुअल है और एक इसमें क्या हो गया, ऑर्गेनाइजेशन हो गया, ठीक है। तो कहां कब करेगा भारत? 2022 में। इसकी कहानी मैंने आपको बताई थी। सबसे पहले आपको 19 याद रखिएगा, फिर 2020 याद रखिएगा, 2021 याद रखिएगा, 2022 याद रखिएगा। इवेंट की बात कर रहा हूं मैं, तो जी ट्वेंटी दो हजार उन्नीस में जापान, समझ लो 2021 में, सॉरी 2020 में सऊदी अरबिया, सऊदी अरब ने किया था, और 21 में करेगा आपका कौन? इटली, और आपका 22 में करेगा कौन? इंडिया होस्ट करेगा 2022 में, ठीक है ना। जी ट्वेंटी का मेजबानी की बात कर रहे हैं हम लोग। चलिएगा ग्लोबल प्रोडिजी अवार्ड 2020 दो लोगों ने जीता। वो दो लोग कौन थे मैंने आपको बताया, कमेंट्स करके आंसर देंगे जब मैं प्राइस की बात कर रहा था। जून तक जितने भी पुरस्कार दिए गए वो सारे के सारे पुरस्कार बता दिए मैंने। जून के बाद आपका जुलाई, अगस्त और सितंबर तक जो दिए जाएंगे वो सारे के सारे मैं आपको बता दूंगा, ठीक है ना। तो तीन मंथ रह गए, आपको मैंने जनवरी से लेकर जून तक सब बताए। जनवरी 2020 में ग्लोबल प्रोडिजी अवार्ड किसने जीता? दो लोगों को दिया गया। एक कौन है आपके, यहां पर आंसर आज गया, आंसर नहीं आया अभी किसी का, तो इनका नाम क्या है आपका? ईश्वर शर्मा। जो दूसरे व्यक्ति हैं या जो दूसरे इनके साथ साथ दूसरे व्यक्ति को भी दिया गया था, तो उनका नाम बताना आपको। ग्लोबल प्रोजो चाइल्ड प्रोडिजी अवार्ड 2020 ईश्वर शर्मा, ठीक है। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग। उस रोबोट का नाम बताइएगा जिसे इसरो के द्वारा अंतरिक्ष में भेजने के लिए विकसित किया गया। समझ लो, तो यहां पर आप लोगों को याद आना चाहिए, उस रोबोट का नाम बताइएगा जिसे इसरो के द्वारा समझो क्या किया गया, स्पेस में भेजने के लिए विकसित किया गया। तो उसका नाम क्या है आपका? बिल्कुल सही आंसर आएगा आपका व्योमित्र। आप लोगों को याद होगा जो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा विकसित किया गया। देखिएगा आपके एग्जाम में जाओगे तो आपको एक क्वेश्चन मिलने वाला है, समझ रहे हो। ये पूरे के पूरे सिलेक्टेड क्वेश्चन है, हर एक एंड से आपको समझाने की कोशिश की जा रही है जिससे कि आपको याद हो। बार बार चीजों को मैं रिपीट कर रहा हूं, आपके एंड से भी हर दिन इसमें सुधार करने की कोशिश की जा रही है। आपको पूछा गया कि आपको किस तरह से चीजें याद होगी, ठीक है, वो पूरे तरीके आप लोगों को बताए जा रहे हैं जिससे कि आपको चीजें याद हो। चलेगा, आगे बढ़ेंगे हम लोग। भारत ने 19 जनवरी को एक मिसाइल, समझ, परमाणु सक्षम मिसाइल का सफल परीक्षण किया। तो उस मिसाइल का नाम बताइएगा, वो मिसाइल कौन सी थी? तो उस मिसाइल का नाम था आपका के फोर। आपको याद रखना है, जनवरी 2020 में परमाणु सक्षम मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया, उसका नाम क्या था आपका? के फोर। या पूछ ले के फोर का, भारत ने अभी के फोर चर्चा में रहा, तो ये क्या है? परमाणु सक्षम क्या है? मिसाइल है। तो याद रखिएगा आपका सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 2020 का। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। किस राज्य की बच्चे यहां पर क्या दिया गया, यह भी जनवरी मंथ में बताया था, पुरस्कार पूछा गया। यहां पर क्या दिया गया, विच स्टेट डिजास्टर बच्चा आपका मैनेज जो आपका management centre won the Subhash Chandra Bose आपदा प्रबंधन पुरस्कार। तो ये दिया गया था किसे? उत्तराखंड। समझ रहे हो आप लोग, उत्तराखंड बच्चे जो आपका आपदा प्रबंधन, समझो आपदा प्रबंधन के लिए या डिजास्टर मैनेजमेंट सेंटर है, उसे क्या दिया गया? सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कब? 2020 में।
नेक्स्ट बढ़ेंगे, नई दिल्ली विश्व पुस्तक मेला होगा, कब होगा? 2022 में। तो यहां पर चीफ गेस्ट कौन होगा? 2022 में नई दिल्ली में जो पुस्तक मेले का आयोजन होगा तो सम्मानित अतिथि के तौर पर हमने किसे बुलाया? यहां पर फ्रांस को बुलाया गया। किसे बुलाया गया? फ्रांस को बुलाया गया। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे, क्या दिया गया आपका? केंद्र सरकार के द्वारा निर्णय लिया गया कि 175 गीगावाट नवीनीकरण ऊर्जा स्थापित करने का टारगेट रखा गया। तो ये टारगेट कौन सा होगा आपका? 2022 तक रखा गया। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे, हाल ही में भारत किस अन्य देश के साथ फोर लेन बचा आपका राजमार्ग जिसका नाम क्या है? आसूगंज अखोरा, आसूगंज अखोरा को अपग्रेड कर रहा है। क्या कर रहा है? अपग्रेड कर रहा है। तो इसके लिए समझौता हुआ है, समझो आसूगंज अखोरा के लिए क्या हुआ बच्चा आपका, समझ अभी यहां पर समझौता हुआ है तो भारत और किसके बीच में? बांग्लादेश के बीच में, समझ रहे हो। जैसे कि आपको याद होगा कि भारत और नेपाल के बीच में अंतरराष्ट्रीय गैस पाइपलाइन के लिए 2019 में समझौता हुआ था। वो क्या था आपका? मोतिहारी बिहार से अमलेखगंज नेपाल तक, ठीक है। मोतिहारी जो हमारा बिहार राज्य के अंदर है, ठीक है, तो मोतिहारी और अमलेखगंज के बीच में क्या गैस पाइपलाइन की बात की गई। आपने UPPSC का एग्जाम देखेगा, आप लोग लोक सेवा आयोग का एग्जाम देखेगा, सब जगह क्वेश्चन पूछा गया कि भारत ने अंतरराष्ट्रीय गैस पाइपलाइन की शुरुआत करी तो कहां पर? तो मोतिहारी से आपका अमलेखगंज कहां पर? नेपाल के अंदर। तो उसी तरह से क्या है कि इसे अपग्रेड किया गया आसूगंज जो आपका कहां पर, ये वेस्ट बंगाल में आएगा, अखोरा के बीच में, समझ रहे हो, तो ये आपका कहां बांग्लादेश में चलेगा। नेक्स्ट बढ़ेंगे, हाल ही में किस देश ने आधिकारिक तौर पर पहला राष्ट्रमंडल में शामिल हो गया? तो कौन हो गया बच्चा आपका? मालदीव। मालदीव शामिल हुआ आपका कब? जनवरी 2020 में। अब आपके राष्ट्रमंडल में टोटल कितने हो गए? तो चौवन देश हो गए। दो, दो साल बाद दोबारा ज्वाइन किया, दो साल पहले था उससे हट गया था, लेकिन दोबारा से रीज्वाइन करा किसने? मालदीव ने। किसको? सीडब्ल्यूजी को। सीडब्ल्यूजी का मतलब होगा आपका कॉमनवेल्थ गेम को दोबारा से ज्वाइन कर लिया। अब यहां पर याद रखिएगा, आज का सवाल का मतलब होगा कि ये कब की बात किया जा रहा है? 14 सितंबर हिंदी दिवस के अवसर पर आपको तीन दो सवाल पूछे गए थे, समझ लो। हिंदी दिवस के अवसर पर आपको दो सवाल पूछे गए थे और आपको कहा गया था कि आप लोग कमेंट्स बॉक्स में जितना भी आपका ज्ञान हो, चाहे आप लोगों को लगता है कहीं से भी सर्च करिएगा, समझो, आप बुकों में छानिएगा, आप लोग बच्चा नेट से ढूंढिएगा, जितना भी संभव हो सके। अब आप कहोगे सर इससे फायदा क्या होगा? अरे आप लोगों को बहुत सारी चीजें मिल जाएगी, एक आदत बन जाएगी। अच्छी आदत बनाने के लिए बहाना चाहिए। अब आप लोग इग्नोर करोगे तो इग्नोर करना तो अलग ही बात है, उनके लिए उनके लिए कोई व्यवस्था नहीं है, समझ लो। आपने दो टाइप को लोगों को देखा होगा, एक बोलता है कि नहीं मुझे इसमें सर्च करना है और एक बोलता है कि हो जाएगा, समझ लो हो जाएगा वालों का पता नहीं कब होगा ये तो नहीं पता, लेकिन जो भी जो बच्चा सर्च करता है कहीं ना कहीं वो आज अच्छी पोस्ट पे बैठा होगा। आप लोगों ने देखा होगा स्कूल टाइम से, अपने कॉलेज टाइम से, ठीक है। दो टाइप के लोग होते हैं, ठीक है। तो मैं आपसे वही कह रहा हूं कि कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज्यादा तो नहीं 20-22 कमेंट दिखे कल के क्वेश्चन में, उसमें इलेक्ट्रिकल पावर उन बच्चों ने अपना नाम भी बताया था कमेंट्स बॉक्स में, उनके आंसर जो लगभग दो क्वेश्चन थे, दोनों क्वेश्चन के सटीक आंसर थे, बहुत सारे बच्चों के बिल्कुल सटीक आंसर थे, लेकिन जो डिटेल में बताया गया था, दूसरा राखी गंगवार करके बच्चे हैं, उन्होंने भी आंसर दिया था, और सोनिका यादव। तो तीन बच्चों के देखिए डेली यही नाम नहीं रहेंगे, जिस भी बच्चे का सबसे सही और सबसे सटीक आंसर और डिटेल में दिया होगा, ठीक है। अब यहां पर इलेक्ट्रिकल पावर बच्चे ने जो आंसर दिए थे, मैंने क्वेश्चन पूछा ना आपसे कि ये बगलिहार जल विद्युत परियोजना की स्थापना कब और किस नदी पर की जा रही है, ऐसा पूछा था आपको कि ये स्थापना किस नदी पर, तो इन्होंने आंसर दिया था सर ये जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट का नाम बताया डोडा और नदी का नाम दिया था चेनाब नदी पर। बगलिहार परियोजना जो चेनाब नदी पर है और हमारे केंद्र शासित प्रदेश कहां पर, जम्मू एंड कश्मीर। इसके साथ साथ इन्होंने मेंशन किया था कि 31 अक्टूबर 2019 को ये यूटी बनता है, समझ लो। साथ ही साथ उन्होंने बताया था कि यहाँ की जो केसर है, समझ लो, जो हमारे केंद्र शासित प्रदेश की जो केसर है उसे अभी क्या दिया गया, जीआई टैग दिया गया। और यहां पर लेफ्टिनेंट गवर्नर भी बदले गए, उनका नाम क्या है, मनोज सिन्हा। तो ये आंसर आपने मेंशन करे थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो था आपका, अगला क्वेश्चन देखिएगा, नाथपा झांकरी के बारे में पूछा था मैंने, तो नाथपा झांकरी के बारे में उन्होंने बताया कि सर ये कहां पर है, हिमाचल प्रदेश के अंदर है, समझ लो। और वहां पर डिस्ट्रिक्ट भी दिया था किन्नौर डिस्ट्रिक्ट के अंदर। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज क्या आपका कि ये कौन से नदी पर है, तो नाथपा झांकरी आपका सतलुज नदी पर हिमाचल प्रदेश के अंदर है। जिसके बच्चे यहां पर अगर हम लोग बात करेंगे प्रोडक्शन क्षमता तो 1500 मेगावाट रखी गई है। और एचपी के बारे में उन्होंने बताया कि 25 जनवरी 1971 को एचपी आपका अलग स्टेट बनता है, एक हिमालय स्टेट बनता है। उसके साथ साथ इसकी कैपिटल उन्होंने बताया कि जो समर कैपिटल है वो क्या है, शिमला हो गई, और विंटर कैपिटल कौन सी, धर्मशाला। यानी कि इसके भी क्या है, दो कैपिटल आपकी, एक क्या है ग्रीष्मकालीन, एक आपकी शीतकालीन। इसके साथ साथ बच्चों ने यहां पर मेंशन किया हुआ था ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क, ये भी हिमाचल प्रदेश के अंदर है, समझ लो। ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क के बारे में क्यों पूछा, क्योंकि ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट में जोड़ा गया था जब गुजरात का रानी की वाव को जोड़ा गया था, समझ लो। यहाँ के सीएम का नाम बताया आपने कि जयराम ठाकुर, जिन्होंने बताया हम कंगना को हर एक सिक्योरिटी देंगे, तो जयराम ठाकुर यहाँ के क्या है, अभी क्या है, सीएम हो गए। जबकि यहाँ के गवर्नर बताया आपने सर कौन है, तो बंडारू दत्तात्रेय यहाँ के गवर्नर हो गए। चलेगा, अब हम लोग चलते बच्चा आगे आज के सवाल की ओर। आज का सवाल यानी कि 15 सितंबर 2020 का 15 सितंबर 2020 के सवाल की ओर चलेंगे। देखिएगा जैसे सवाल आया बच्चे गायब हो गए, सवाल पे चलेंगे और आप अपने अपने ज्ञान के अनुसार और जितना भी संभव हो सके आप सर्च करिएगा, ठीक है ना, जितना भी संभव होगा। कल वाले में भी बच्चे आपका कम से कम तीन बच्चों के नाम रहेंगे। आप कम से कम आज आपका नाम EAD परिवार के यूट्यूब चैनल पे, कल आपका नाम जो भी बच्चा हमारी जो एजेंसी है एग्जाम कंडक्ट कराती है उन एजेंसियों के अंदर जब भी आप एग्जाम दोगे उस लिस्ट में आपका नाम इसी तरह से होगा, ठीक है ना। चलिएगा तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताना आप लोगों को, और ज्यादा से ज्यादा जितना भी आप लोगों को संभव हो सके आप बताएंगे। क्वेश्चन क्या है, यहां पर दिया गया आपका, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? उत्तरी अमेरिका महाद्वीप, नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट के अंदर सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ये तो एक बेस है, समझ रहे हो। अब इसमें जितना भी संभव हो सके आप लोग कमेंट्स बॉक्स में आंसर दे सकते हैं। कल के लिए आप लोगों के लिए सवाल बन गया होमवर्क के तौर पर, ठीक है ना। तो ये था आपका कि नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट के अंदर सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, ठीक है। ये क्वेश्चन बन गया आप लोगों के लिए। चलेगा, तो ये इंपॉर्टेंट चीजें थी मैंने आप लोगों को बताया, आप सभी लोग ध्यान दीजिएगा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीजें थी और आप सभी लोग पेशेंस रखिएगा। मैंने आप लोगों को हमेशा से कहा है कि बिल्कुल आप लोगों ने एक हिंदी का मुहावरा सुना होगा, कान का कच्चा होना, यानी कि हमें कान का कच्चा नहीं होना, किसी भी चीज पे शीघ्र विश्वास नहीं करना है। अब आप लोग इतना अपने स्कूलिंग करी, कॉलेज करा, बाहर रहे आप लोग अपने घर से, शहर से बाहर रहे, ठीक है, तो आप लोगों को ना कहीं ना कहीं आपने दुनिया तो देख ली है, तो आप लोगों को याद रखना है कि किसी भी तौर पर आपको शीघ्र किसी चीज पर विश्वास नहीं करना है। जिस तरह का अभी एनवायरनमेंट चल रहा है कहीं ना कहीं वो आपकी पढ़ाई को डिस्टर्ब करेगा। अब मैं तो ये कहता हूं कि आपके पास ना तो कोई दूसरा ऑप्शन है और ना ही मुझे लगता है कि हमारे जितने भी स्टूडेंट हैं उनके पास पढ़ाई के अलावा कोई दूसरा ऑप्शन रह गया अभी जिस लेवल पे है, क्योंकि आपको सिर्फ और सिर्फ एक एग्जाम हो जाए और एग्जाम में बैठने की देरी है, सिलेक्शन तो आपका होना ही है, ठीक है। तो जिस तरह का अभी एनवायरनमेंट चल रहा है उस एनवायरनमेंट को भूल जाइएगा। जो एग्जाम के लिए, जो भी गवर्नमेंट जॉब के लिए जो प्रोसेस है वो प्रोसेस जैसी है वैसे ही रहेगी, थोड़ा बहुत बदलाव होंगे और बदलाव की आवश्यकता हर जगह होती है, समझ लो, थोड़ा बहुत बदलाव होंगे, लेकिन आपको 100% एग्जाम देने का मौका मिलेगा। जैसा चला रहा था वैसे ही चला आएगा, उसमें कोई ज्यादा बदलाव नहीं होगा, ठीक है। तो इस चीज के लिए आप लोग भूल जाइएगा कि ये होने वाला है या वो होने वाला है। अगर मैं कहता हूं कि अगर 10 दिन बाद एग्जाम होते हो तो आप एग्जाम के लिए कितने तैयार हो, जो भी होगा कंपटीशन एग्जाम के लिए जो प्रोसेस चली आ रही है वही चलेगी, ठीक है, उसमें कोई बदलाव नहीं होगा, इस चीज को आप लोग भूल जाइएगा, ठीक है ना। तो बच्चा आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त करता हूं। आशा करता हूं कि आप लोग एक सकारात्मक सोच के साथ अपनी तैयारी करेंगे। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।